कोरोना चीन से शुरू हुआ लेकिन धीरे धीरे दुनिया की 195 देशों को अपनी चपेट में ले चुका है दुनिया भर में 3,78,965 से जादा लोग संक्रमित हो चुके हैं तो अब तक 16,515 लोगों की मौत हो चुकी है दुनिया ने पहले कभी ऐसे बीमारी नहीं देखी थी वहीं दुनिया के 50 देशों में सती खतरनाक हो चुकी है ऐसे में वहां की सरकारों ने लोगों को घरों में बंद रहने को कहा है इस तरह से कोरोना का ऐसा कहर है कि दुनिया भर में करीब 170 करोड लोग घरों में क्याद रहने को मजबूर हैं कोरोना का पहला केस पिछले साल दिसंबर में आया था तब किसी ने नहीं सोचा था कि पूरी दुनिया में कहर बन कर उभरेगा कोरोना की वैक्सीन अब तक नहीं बनी है आपको बता दें लगातार कोरोना वाइरस का कहर बढ़ता जा रहा है इसके वैक्सीन अभी तक नहीं बनी है इसलिए लापर वाही बिलकुल ना दिखाएं दुनिया भर में कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है दुनिया में कोरोना से 16,515 लोगों की मौत हो चुकी है जो बिल्कुल छोटा आंकड़ा नहीं है दुनिया के 50 देशों में 170 करोड लोग घरों में कैद है 3,88,965 लोग संक्रमित और 16,515 लोगों की मौत लगातार आंकड़ा बढ़ता जा रहा है हम सभी को जरुवत है कि इस वायरस को गंभीरता से ले और साथ ही अपने घरों में रहें ताकि जल्द से जल्द इस बीमारी पर काबू पाया जा सके इसका और कोई इलाज फिलहाल नहीं बन पाया है अनुशासन ही इससे बचाव है